नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का व्यूअर्स। आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Kahani Kursi Ki. मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। आज बहुत सारी खबरें आपको बताने के लिए। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ और उनके उप मुख्यमंत्रियों के बीच क्या सब कुछ ठीक हो गया, इसकी अगली किश्त खबर की क्या आई है वो मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा आज यूपी की विधानसभा के अंदर खूब मजेदार बातें हुई हैं। अखिलेश यादव ने कहा अरे आपने तो अपने चाचा को ही गच्चा दे दिया, अखिलेश यादव को कहा। अखिलेश यादव बोले आपने तो आप चाचा छोड़िए, आपने तो पूरी दिल्ली को गच्चा दे दिया। किस संदर्भ में बातें हो रही हैं इसकी हम लोग आगे बात करेंगे। इसके अलावा केशव प्रसाद मौर्य एक बार फिर अपने बयानों से, अपने सोशल मीडिया पोस्ट से सुर्खियों में है। केशव प्रसाद मौर्य को अपने ही प्रदेश में बढ़ता हुआ भ्रष्टाचार दिखाई दे रहा है, क्यों, इसकी बात होगी। इसके अलावा वो ये भी कह रहे हैं कि चुनाव पार्टी जीतती है, सरकारें नहीं जीतती। दो हज़ार चौदह में क्या भाजपा की सरकार थी, यूपी में जीते। दो हज़ार सत्रह में बीजेपी की सरकार नहीं थी, फिर भी जीते। तो सरकार से फर्क नहीं पड़ता है, पार्टी ही करती है जो करती है। तो एक बार फिर कहीं सरकार वर्सेस पार्टी की ओर बहस को ले जाने की कोशिश उनकी दिखाई दे रही है, इसकी हम लोग बात करेंगे। राहुल गांधी कल बोले पार्लियामेंट में बजट पर काफी कुछ उन्होंने अभिमन्यु की कहानी भी सुनाई, चक्रव्यूह भी बताया, चक्रव्यूह में कैसे कमल का फूल दिखाई देता है ये भी उन्होंने बताया, हलवा सेरेमनी में कौन कौन सी जाति के अफसर थे ये भी उन्होंने बताया। इस सब का जवाब आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन शाम चार बजे उनको पार्लियामेंट में देने जा रही हैं। कल उनकी वो आपने देखा था, उनका जेस्चर बड़ा आ, चर्चा में है, जब राहुल गांधी बोल रहे थे तो वो सर पकड़ के बैठी हुई थी। तो आज देखिए वो क्या बोलती है, इसकी हम लोग बात करेंगे। अरविंद केजरीवाल के समर्थन में दिल्ली के जंतर मंतर पर आज दस पार्टियों का प्रदर्शन होने जा रहा है, लेकिन इन दस में कांग्रेस के कौन से नेता आएंगे, सबसे बड़ा सवाल यही है। क्योंकि दिल्ली में जो तीन बच्चों की पानी में डूबने से मौत हुई है, बेसमेंट में पानी भर जाने से, उस मामले पर राहुल गांधी तो आ, बगैर आम आदमी पार्टी का नाम लिए जरूर सवाल उठा रहे थे। अब अरविंद केजरीवाल के समर्थन में इस सारे प्रकरण के बीच क्या उनकी तरफ से कोई बड़ा नेता भेजा जाएगा, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। मेहमान हमारे साथ बन चुके हैं, स्टूडियो में आ चुके हैं। हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, बहुत स्वागत सर आपका। विजय त्रिवेदी जी हमारे साथ, स्वागत सर। समीर चौगांवकर साहब, समीर जी का स्वागत है। अवधेश कुमार जी हमारे साथ हैं, सर स्वागत आपका भी। तो शुरुआत कर लें सर ये चच्चा गच्चा की कहानी से, तो <laughs> बड़ी इंटरेस्टिंग है।
इंटरेस्टिंग।
आ, माता प्रसाद पांडे को अखिलेश यादव ने अपनी जगह नेता विपक्ष बना दिया, ब्राह्मण चेहरा दे दिया। अब इस बात को लेकर कल से ही बीजेपी के सारे नेता लगे हुए हैं, कहां गया तुम्हारा पीडीए, कहां गया पीडीए, चाचा जी को नहीं बनाना था इसीलिए ब्राह्मण को बना दिया, केवल बचाव का रास्ता ढूंढा है। तो आज विधानसभा के अंदर भी ये सब कुछ चला है। योगी आदित्यनाथ बोले, शिवपाल यादव बोले, शिवपाल यादव शिवपाल यादव ने तो गजब की बात कह दी। कोई नेता ऐसी बात कभी खुलेआम कर देगा आप अंदाजा नहीं लगा सकते, लेकिन उन्होंने खुलेआम कही ये बात। सुन, मैं सुनाता हूं आपको। उसके बाद फिर अखिलेश यादव क्या बोले, तो योगी जी, शिवपाल जी और अखिलेश जी तीनों की मजेदार बातें सुनिए आप।
पहले तो आपके चयन के लिए मैं आपको बधाई देता हूं। और ठीक है, अलग विषय है कि आपने चचा को गच्चा दे ही दिया।
चचा बेचारा हमेशा ही ऐसे ही मार खाता है, उनकी नियति ही ऐसी है, क्योंकि भतीजा हमेशा भयभीत रहता है।
हमें गच्चा नहीं मिला है। देखिए पांडे जी बहुत सीनियर हैं,
ठीक है,
बहुत सीनियर हैं और हम लोग देखिए समाजवादी हैं और समाजवादी के साथ साथ आपकी तरफ से भी हमने कुर्सी का कहीं न कहीं इशारा किया था, हमें वहाँ पर बैठाला गया था। उसके बाद यहाँ पर बैठे और यहाँ के बाद हम यहाँ पर बैठ गए,
इसके बाद यहां
यहाँ बैठ गए हैं।
मेरी शुभकामनाएं और आगे के लिए क्लोज करते हैं।
और फिर हम कहना चाहते हैं, मैं कहना चाहते हैं तीन वर्ष में आपके संपर्क में रहे तो गच्चा तो आपने भी दिया।
मैंने धोखा नहीं दिया, उन्होंने दिल्ली को धोखा दिया है।
चाचा को गच्चा दे दिया सर, चाचा को गच्चा दे दिया, कह रहे हैं योगी।
उन्होंने दिल्ली को गच्चा दिया है। मैंने धोखा नहीं दिया, उन्होंने दिल्ली को धोखा दिया है।
चाचा को गच्चा दे दिया सर, चाचा को गच्चा दे दिया, कह रहे हैं योगी।
उन्होंने दिल्ली को गच्चा दिया है।
योगी जी, चाचा जी, भतीजा, तीनों में सबसे मजेदार बात आपकी किसकी बात लगी आपको?
देखिए, जैसे कहते हैं ना क्या चल रहा है, तो इस वक्त तो योगी चल रहा है, इसमें कोई भ्रम नहीं होना चाहिए किसी को।
अच्छा,
और राजनीति में यही अंदाज होना चाहिए। राजनीति में तंज करने का, हमला करने का ऐसा अंदाज होना चाहिए कि सामने वाला उसका जवाब न दे सके। योगी जी ने एक लाइन में कहा कि भाई चाचा को गच्चा दे दिया। अब ये चाचा को गच्चा दे दिया, ये ऐसा उबला आलू है समाजवादी पार्टी के लिए, ना उबलते उगलते बनेगा ना निगलते बनेगा। क्यों? क्योंकि सबने देखा है कि भैया चाचा भतीजे की जो पटकी पटका हुई थी, मंच पे माइक छीनी छीना हुई थी, मंच से धक्का मुक्की हुई थी, तो सब कुछ हो चुका है। और शिवपाल यादव जब दो हज़ार बाईस का विधानसभा चुनाव था उसके पहले भारतीय जनता पार्टी में आने की पूरी कोशिश कर चुके थे। इसी Kahani Kursi पर हमने भी यह बात कही थी, चूंकि उस वक्त जो जिनके जरिए चल रहा था उन्हीं के जरिए मुझे पता चला कि शिवपाल यादव प्रयासरत है। भारतीय जनता पार्टी तोल रही थी कि हम शिवपाल जी को संभाल पाएंगे या नहीं संभाल पाएंगे। तो एक रणनीति ये थी कि ये जिसको कहते हैं ना कि आउटसाइड सपोर्ट जैसा चलता रहे और वो व्यवस्था रहे। लेकिन शिवपाल जी भी ऐसे नेता हैं, कितने समय तक आउटसाइड सपोर्ट आपको देते रहते, आपको विधानसभा में कुर्सी से तो कोई ताकत मिलती नहीं कि कहां बैठ गए। <coughs> अखिलेश यादव को तीखा लगा, इतना तीखा लगा कि पिछले कुछ समय से जो अखिलेश यादव मुस्कुराते हुए तंज करते थे, योगी आदित्यनाथ के विधानसभा में एक तीर ने उनको दिल्ली की संसद तक घायल कर दिया।
इतना घायल किया, वो जवाब नहीं दे पा रहे। और मुझे तो लगता है राजनीति में कई बार जब हम कहते हैं ना, आपको हंसते मुस्कुराते सामने वाले की कमजोर नस दबा देनी, अब वो उसके बाद जिसको कहें कि टोना करे, जादू करे, मंत्र करे, तंत्र करे, हो गया, अब वो झड़ाए फुकाए।
हम्म
तो मुझे लगता है कि योगी आदित्यनाथ ने बहुत सलीके से ये राउंड जो था वो बड़े सलीके से सत्र शुरू हुआ, उन्होंने जो चोट कर दी। अब शिवपाल ने ये भी बता दिया कि भतीजे से इतने वो भयभीत थे कि भारतीय जनता पार्टी की शरण में थे।
तीन साल तीन साल हम्म
हाँ, तीन साल मैं बता रहा हूँ, इक्कीस से मतलब बीस इक्कीस के आसपास वो संपर्क में आए थे, उनकी बातचीत हो गई थी। दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव के पहले कहा गया कि आप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों के बीच में बातचीत हो रही थी, लेकिन बैगेज थोड़ा ज्यादा था, नहीं आ पाए।
नहीं, कमाल किया उन्होंने तो। वैसे तो भेद कोई उसमें था नहीं कि शिवपाल जी बीजेपी के साथ आना चाह रहे थे, लेकिन खुलकर विधानसभा में उन्होंने बात की, अच्छी बात है। देखिए बातें तो ऐसी होनी चाहिए, ये हमारी दिल्ली वाली संसद में तो बड़ी कठोर बातें होती हैं।
मैं कह रहा हूँ कि बल्कि मैं इसी बात कह रहा हूँ कि संसद को, जो दिल्ली में हमारी संसद है, लोकसभा, राज्यसभा, उनको यहाँ से सीखना चाहिए। संसदीय राजनीति का मतलब ये होता है कि आप बात कोई ना छोड़े। लेकिन
राजनीतिक बात कह रहे हैं सर।
मैं कह रहा हूँ कि संसदीय राजनीति में होना ही चाहिए कि आप बात कोई ना छोड़े, लेकिन ऐसी कहें कि बोलने वाले के पास कुछ बचे ना। ये नहीं है कि आप बहुत रूड तरीके से किसी बात को करते हैं या अटैक करते हैं और पर्सनल अटैक करते हैं। अब योगी जी ने पर्सनल अटैक किया है शिवपाल जी पर कि गच्चा दिया है, उनकी दुखती रस, लेकिन इतने मुस्कुरा कर दिया है कि उन्होंने भी कहा कि गच्चा तो आपने भी दे दिया। वैसे उत्तर प्रदेश की कहानी तो आजकल गच्चों की कहानी चल रही है, कौन किसको गच्चा दे रहा है, शिवपाल जी दे रहे हैं, योगी जी दे रहे हैं, केशव जी दे रहे हैं, है? सब गच्चा चल रहा है। लेकिन मैं समझता हूँ ये राजनीति का एक बेहतर पहलू है कि आप बात सब कहें लेकिन थोड़ा सा मुस्कुरा कर कहें। मुस्कुरा कर कहने से
नहीं, योगी जी ठीक कह रहे थे क्या? चा, चाचा कोई कच्चा दिया है?
योगी जी ठीक ही कह रहे हैं, चाचा चाचा को ही गच्चा दिया, लेकिन चाचा ने तो कहा कि आपने भी दिया है हमें गच्चा, तो चाचा तो बहुत गच्चा खाए हुए हैं और चाचा को गच्चा मिला ही है ना माता प्रसाद पांडे को लाकर। ये तो हमने पहले भी चर्चा की कि
हाँ अच्छा, अखिलेश जी बात सही है कि वैसे मुस्कुराकर नहीं बोले, शायद योगी जी के सामने होते तो वैसे ही जवाब देते उसी अंदाज में।
हो सकता है विधानसभा में होते तो शायद बोलते हो।
हाँ, लेकिन अब रिपोर्टर ने सवाल पूछा था तो वो थोड़ा सा तीखा अंदाज में बोले, लेकिन उन्होंने भी कसर नहीं छोड़ी, बोले अच्छा चाचा को गच्चा, इन्होंने तो पूरी दिल्ली को गच्चा दे दिया भाई।
हाँ ना, हाँ
देखिए, योगी आदित्यनाथ को दो हज़ार सत्रह याद आ रहा होगा, जो गच्चा शब्द इस्तेमाल है वो पहले अखिलेश यादव ने किया था।
अच्छा।
जब योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बने थे और अखिलेश यादव विपक्ष के नेता दो हज़ार सत्रह में जब बने, तो अखिलेश यादव ने एक बयान दिया था, हालांकि वो सदन का बयान नहीं था, वो सदन के बाहर उन्होंने बयान दिया था। अखिलेश यादव ने कहा था कि भाई योगी जी बन गए, हमें तो कल्पना नहीं थी कि सीधे दिल्ली से मुख्यमंत्री आएगा, हमें लगा था इतना प्रचंड बहुमत मिला है तो विधायकों में से कोई चुना जाएगा, तो योगी जी ने भी बड़े बड़ों को गच्चा दे दिया है,
विधायक
अच्छा,
जिन्होंने सफारी सूट सिलवा लिया था, जिन्होंने बंद गले का गोट सिलवा लिया था, बेचारों को पाँच साल इंतजार करना पड़ेगा कि योगी जी छोड़ेंगे कि नहीं। तो मान गए गुरुजी आपने बड़े बड़ों को गच्चा दिया है।
हम्म
तो ये गच्चा शब्द का सबसे बड़ा इस्तेमाल अखिलेश यादव ने योगी के लिए दो हज़ार सत्रह में किया था।
सूट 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 सिलवाए तो अभी इस बार भी बहुत लोग घूम रहे थे।
नहीं, सूट तो सर बहुत सिलवा रहे, मतलब कई लोगों ने इसलिए भी सिलवाए थे कि अगर प्रदेश में काम नहीं आएगा तो शायद दिल्ली में काम में आ जाए, मंत्रिमंडल में कहीं व्यवस्था हो जाए, तो सूट तो सब सिलवा के रखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में जरूरत पड़ जाए। लेकिन मुझे लगता है कि योगी आदित्यनाथ को दो हज़ार सत्रह की बात, अखिलेश यादव ने जो गच्चे की बात कही थी वो दिल में लगी हुई थी, तो आज उनको मौका मिला तो उन्होंने कहा आज मैं भी गच्चे की बात कर देता हूं।
हम्म
लेकिन योगी आदित्यनाथ बहुत अच्छी बात बोली, लेकिन ऐसा है कि आज समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव को भी कहने के लिए बहुत है कि कौन किसको गच्चा दे रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में ऐसा होता नहीं है कि इस तरीके से मतभेद सामने आए और विपक्ष को कहने का, तंज कसने का मौका मिले।
ठीक है, नहीं
अखिलेश तो लगातार तंज कस रहे हैं, इसका आनंद ले रहे हैं, मजे ले रहे हैं।
देखिए हम लोग कल ही बात कर रहे थे ना कि ये जो अब क्या सीज फायर हो गया है, युद्ध विराम हो गया है।
आपने कहा था कि नहीं हो,
कल देखिए ओ बी सी मोर्चा की बी जे पी की बैठक थी, आप उससे पहले आपने देखा योगी जी और दोनों उप मुख्यमंत्री साथ में थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ठीक था वो तो। यहां ओ बी सी मोर्चे की बैठक में दोनों डिप्टी एक साथ पहुंचे, लेकिन योगी जी के पहुंचने से पहले निकल भी गए अवधेश जी, रुके नहीं वहां पे।
पहले दो मिनट पहले ही निकल गए।
भाई ऐसी कौन सी बड़ी बात थी? और वहां जो बातें हुई मैं आपको सुनवा दूं, आप दोनों पर एक साथ कमेंट कर दीजिएगा। जो केशव जी बोले हैं एक बार जरा वो सुनवा दिए।
गए।
पहले इन्होंने कहा था कि पार्टी सर्वोपरि, पार्टी सबसे बड़ी होती है, सरकार से बड़ी होती है। अब वो ये कह रहे हैं कि चुनाव भी पार्टी ही जिताती है, सरकार के काम पर कोई नहीं जीतता। भाई उन्होंने कहा सरकार नहीं थी हमारी तब भी जीते, तो मतलब यही हुआ ना, सरकार कुछ कैसे ही काम कर ले कोई फर्क नहीं पड़ता, हार जीत पार्टी के हाथ में। सुनिए केशव जी का नया वार।
हमें यह सदा ध्यान में रखना चाहिए, चुनाव सदा पार्टी लड़ती है और पार्टी ही जीतती है। दो हज़ार चौदह में सरकार थी क्या भाजपा की? बताओ थी क्या? जीते थे कि नहीं जीते थे? दो हज़ार सत्रह में सरकार थी क्या? जीते थे कि नहीं जीते थे? लेकिन जब सरकार नहीं थी तब जीते, और जब सरकार आ गई तो थोड़ा सोचेंगे अब तो हम सरकार के बल पे, सरकार के बल पे चुनाव नहीं जीता जाता, पार्टी ही लड़ती है, पार्टी ही जीतती है।
देता हूँ इसमें योग जो केशव प्रसाद मौर्य अगर ये बात कह रहे हैं तो वो सीधे सीधे बताना चाहते हैं कि दो हज़ार उन्नीस में प्रधानमंत्री मोदी के कारण नहीं, सरकार के कारण नहीं जीते हैं, संगठन के कारण जीते हैं।
हम्म
वो सीधे मोदी को चुनौती दे रहे हैं इस बार में,
कोई मतलब निकाल लीजिए, कोई कोई मतलब नहीं।
जरूर आ,
वो सीधा सीधे दिल्ली को चुनौती दे रहे हैं।
आप क्यों नौकरी लेने पे चले भाई?
नहीं, वो
हाँ हाँ
केशव जी से क्यों नाराज है?
उनका कहने का तात्पर्य यही ना कि मोदी के नाम पे हम चुनाव नहीं जीते दो हज़ार उन्नीस का,
नहीं, देखिए
अच्छा, लेकिन
संगठन ने चुनाव जितवाए, उन्होंने साफ कर दिया है।
अब ये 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 अपना अर्थ लगाते हैं,
नहीं नहीं सर, बात तो देखिए,
नहीं नहीं।
इनका अधिकार है।
और क्या अर्थ निकाला जाए।
नहीं नहीं, इसका अर्थ यह है कि अगर पार्टी शक्तिशाली नहीं है तो सरकार रहते हुए भी आप चुनाव नहीं जीत सकते।
हाँ हम्म
यद्यपि उन्होंने ये पंक्ति नहीं कही है कि सरकार आती है तो हम सोचते हैं कि सरकार के बल पर जीत जाए।
हम्म
ये सही है कि केवल सरकार के बल पर चुनाव कोई पार्टी नहीं जीत सकती है, न ना उसका असर होता है, लेकिन वो भी ले जाने वाला जनता के बीच कौन होता है?
अच्छा बुरे काम का असर नहीं पड़ता। हम्म
कार्यकर्ता होते हैं। जो जो नैरेटिव बनता है उसका चौक पर चौराहे पर मुकाबला कौन करता है? कार्यकर्ता करता है, संगठन करता है, संगठन बैठ के करता है। तो इसलिए संगठन का महत्व तो है ही है। संगठन अगर कमजोर होगा, लेकिन यह है कि सरकार के रहने से जो सहयोग मिलता है, सरकार आपके चुनाव जीतने में सहायक हो सकती है।
सरकार से अगर संगठन की नाराजगी है तो आप सरकार रहते हुए भी चुनाव नहीं जीत सकते हैं। तो ये जो उन्होंने कहा है एक फैक्चुअल चीज है और भाजपा की सच्चाई है कि सरकार में आने के बाद जो संगठन की अनदेखी हुई है, संगठन का मतलब कार्यकर्ताओं की, नेताओं की, इसको सामने लाना, उसके आधार पर रिफॉर्म करना कि सरकार की कार्य पद्धति में बदलाव हो, संगठन सरकार के बीच तालमेल रहे, ये ये बिल्कुल इसमें तो इस पर तो विवाद नहीं हो सकता है कि कोई, लेकिन ये नहीं मान सकते कि सरकार से हम चुनाव नहीं जीत सकते हैं।
बाबा साहब के खिलाफ
हम्म
हाँ, सरकार ने अच्छे काम किए हैं, सरकार ने जो वायदा किया पूरा किया है, सरकार के कामों से माहौल बनता है, संगठन उसको लेके जाती है, सरकार और संगठन में समन्वय होता है, जिसमें कमी है। देखिए गच्चा वाला जो यह सवाल आप कर रहे हैं, तो लगभग शिवपाल जी ये विधानसभा में कई बार गच्चा शब्द तो नहीं बोले, जब भी उन्होंने कहा कि भाई संपर्क में थे तो उन्होंने खड़ा करके कहा अरे मैं तो आपके भी संपर्क में था, वो खड़ा होके ऐसे बोलते रहे हैं और संपर्क में वो थे ही थे। और ये दुखती रग होती है, मतलब समाजवादी पार्टी में अखिलेश यादव के या शिवपाल यादव की सबसे दुखती रग है कि जो यूनाइटेड परिवार जिस ढंग से दो हज़ार सोलह में आपस में युद्ध करके अलग हुआ एक प्रकार से, और जो उस समय से अंदर कांटे चुभे हैं वो आज तक खत्म नहीं हुए हैं। नहीं तो कायदे से कायदे से तो अखिलेश यादव को भी विपक्ष का नेता बनने की वजह ज्यादा फांस शिवपाल शिवपाल यादव को, उनको क्या है, उन्होंने तो मतलब मुलायम सिंह यादव को धक्का दिया।
किसको लगी ज्यादा फांस, किसको लगी हुई है, चाचा जी को, भतीजे जी को? शिवपाल यादव।
मुलायम सिंह तो एक बार चुनाव आयोग में चले गए कि ये पार्टी हमारी है और मान्यता उसको दिया जाए, लेकिन बाद में शिवपाल जी ने कहा कि देखो अब मैं आपके साथ नहीं रहूंगा क्योंकि बेटा के नाम पर आप फिर बदल जाओगे मेरे साथ, जब शिवपाल जी ने कहा था। तो ये तो परिवार के अंदर ये है, अंदर वो चलता है।
ठीक, मैं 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 जरा सर फिर एक बार केशव जी की बात पर आ जाऊं, जब वो कहते हैं कि भाई सरकार नहीं, चौदह में सरकार थी जीत नहीं थी जीते, बाईस में सत्रह में सरकार नहीं थी जीते, मुझे लगा ये योगी जी को क्लीन चिट दे रहे हैं क्या कि अभी चौबीस में जो हो गया इसमें आपका कोई लेना देना नहीं है, पार्टी ही नहीं कर
योगी जी ने अपना
यही मतलब पार्टी नहीं कर पाई।
पाई, पार्टी नहीं कर पाई।
देखिए, मैं आजकल मनुस्मृति पढ़ रहा हूँ,
मैं देख रहा हूं आजकल जो आप डालते हैं
मैं आजकल प्रतिदिन पढ़ता हूँ, तो पंद्रह बीस पन्ने पढ़ता हूँ और आज संयोग से उसी से लग गया है। तो उसमें वो वाला श्लोक तो सबको याद होगा, सत्यम ब्रूयात प्रियम।
मनुस्मृति पढ़ रहे हैं, ये चार लोग बैठ खड़े हैं, चारों पर चिपकाएंगे ये ये लोग ना, देखिए चार
नहीं नहीं, मैं पूरा पूरा कर दूं। सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयान्न ब्रूयात सत्यम प्रियम प्रियम च नानृतम ब्रूयादेश धर्म सनातना।
उपनाम के साथ।
धर्मस्य
ये तो ये है कि सत्य बोलो, प्रिय बोलो, अप्रिय मत बोलो। उसी का अगला श्लोक है, अभद्रम भद्रमिति ब्रूयात भद्रमित्येव वा वदेत शुष्क वैरम विवादम च न कुर्यात केन चित सह।
अर्थात
अर्थात अशुभ बातों को अच्छे शब्दों द्वारा ही कहें, केवल भद्र वचन यानी शुभ वार्ता ही बोलें, व्यर्थ में किसी से बैर या विवाद न करें।
कितनी अच्छी बात कही।
तो जब ये मतलब इसको हम आज के समय में देखते हैं तो ये सारे लोग बैर विवाद तो कर रहे हैं, अशुभ बात भी शुभ शब्दों में कह रहे हैं, तरीका जो है वो भद्र तरीके से कह रहे हैं।
शुभ तरीके से भी
अब एक कहानी कल किसी मित्र ने सुनाई है, भाजपा से संबंधित है, थोड़ी पुरानी है। उस वक्त भी भाजपा में बड़ा चलता था, कल्याण सिंह, राजनाथ सिंह, कलराज मिश्रा, विनय कटियार, सब लोग थे। तो अब जिसके लिए कहा वो छोड़ देता हूं, लेकिन संदर्भ बता देता हूं, तो आज आप चिपका लीजिएगा। तो कहे कल्याण सिंह है, पिछड़ों के नेता हैं, लोध नेता हैं, आजकल वहां दूसरे जीत जाते हैं, मुलायम सिंह यादव ये पूरी बेल्ट में उनको उनका वोट नहीं मिलता। कलराज मिश्रा है, ब्राह्मणों के नेता हैं भाजपा में, भाजपा का वोट ब्राह्मणों का नहीं दिला पाते, दूसरा ब्राह्मण मजबूत है। विनय कटियार हैं, कुर्मियों के नेता हैं, कुर्मी का वोट नहीं दिला पाते हैं। राजनाथ सिंह हैं, राजपूतों के नेता हैं, राजपूत का वोट नहीं दिला पाते हैं।
बहुत शरारत कर रहे हैं
ये कल ही मुझे एक मित्र ने विस्तार से कहानी बताई, जब भारतीय जनता पार्टी में आपस में नेता कह रहे थे हम इस जाति के नेता हैं, तो उन्होंने कहा ये है हर्षवर्धन जी। अब मैं ये नहीं कहूंगा आज कौन सा नेता किस जाति के मत को लाने का दावा कर रहा है, जमीन पर उसकी हैसियत क्या है, बाकी ये चलता रहेगा, तंज वाला थोड़ा थोड़ा चलता रहेगा। आज के हिसाब से आप लोग चिपका लीजिए उस नेता के ऊपर।
केशव जी।
नहीं, मैं तो कह रहा हूं आज के हिसाब से जो जो नेता है, मैंने तो कई नाम लिए ना, तो सारे नेताओं के ऊपर चिपकता है।
हम्म
भारतीय जनता पार्टी के नेता होने के नाते आपकी प्रतिष्ठा है, आपकी राजनीति उस वजह से चल रही है। जो भी नेता, एक नेता की बात मैं नहीं कर रहा हूं, जितने नेता हैं वो अपनी हैसियत देखें तो शायद अपनी अपनी जगह जीतने की स्थिति में नहीं।
नहीं ये, लेकिन ये पार्टी सरकार पार्टी सरकार का अंतर क्यों केशव जी बार बार बताते जा रहे हैं?
नहीं देखिए, दो बातें हैं, जैसे अवधेश जी ने भी इस बात का जिक्र किया, संगठन और सरकार दोनों की भूमिका है महत्वपूर्ण चुनाव में। अगर आपकी सरकार है और उसने अच्छे से परफॉर्म नहीं किया तो आप चुनाव नहीं जीत सकते, संगठन भी कितनी कोशिश कर ले। और अगर अच्छा काम कर लिया और संगठन साथ नहीं है तब भी आपके लिए उतनी की उतनी मुश्किल है। अब दो हज़ार उन्नीस के चुनाव को ले लीजिए, तो दो हज़ार उन्नीस का चुनाव किससे जीता आपने, सरकार से जीता या संगठन से जीता, इस पर बहस कर सकते हैं। दो हज़ार चौबीस का चुनाव कैसे आप हारे, किससे हारे, सरकार से हारे, संगठन से हारे? या दो हज़ार सत्रह का चुनाव का तो जिक्र कर दिया कि ठीक है सरकार नहीं
नहीं तो जीते तो सरकार से जीते, हारे तो पार्टी से हारे।
हारे, और फिर अभी जो दो हज़ार बाईस का हुआ और अभी दो हज़ार चौबीस का उत्तर प्रदेश में हुआ, तो ये किसकी वजह से हारे? इसका मतलब है कि केशव जी का मैसेज केवल ये है कि वो अभी सरकार के साथ नहीं है, सरकार में उनकी भूमिका कोई नहीं है, इस वजह से ये महत्वपूर्ण बात है। और बार बार वो संगठन का जिक्र कर रहे हैं। वैसे आज तो वो होम मिनिस्ट्री और कुछ अपने मंत्रालय के लोगों के साथ बैठकर भी मीटिंग मीटिंग कर रहे थे।
ये देखिए ना, नहीं कल उन्होंने पोस्ट डाली है एक्स पर, इन्होंने डी जी पी साहब को बुलाया। अब सब ध्यान दीजिए जरा क्या लिखा है इन्होंने।
हाँ जी,
डिप्टी सी एम उत्तर प्रदेश लिख रहे हैं ये। आज विधान परिषद में उत्तर प्रदेश के पुलिस महानिदेशक श्री प्रशांत कुमार जी तथा वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के साथ मानसून सत्र के दौरान कानून व्यवस्था के संबंध में बैठक की। आगे यहां गौर करना वाली बात है, और जनता की समस्याओं को थानों पर प्राथमिकता से समाधान, बढ़ते हुए भ्रष्टाचार को रोकने तथा साइबर क्राइम से संबंधित बढ़ती घटनाओं को फला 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 करने के लिए बैठक की।
करते दुरुस्त करने के निर्देश दिए।
बढ़ते भ्रष्टाचार बढ़ते भ्रष्टाचार उप मुख्यमंत्री कह रहे हैं।
आप असली बात अब भी नहीं देख रहे हैं, थोड़ा और नीचे जाइए।
हम्म
वो लिखा नहीं है, वो टैग किसको किसको किया है वो पढ़ दीजिए।
हाँ, नरेंद्र मोदी, जे पी नड्डा, अमित शाह।
अमित शाह
खबर यहां है, लिखे में खबर कम है,
वाह, हम्म हम्म
किसको किसको लिखा है?
टैग में खबर है। <laughs> देखिए
सी सी मार्क किया है जो इन्होंने, ये जो
सी सी।
ये जो है ना, ये भी अद्भुत उत्तर प्रदेश में चल रहा है।
आपको ध्यान हो कि सरकार ऑफिशियल्स के मेल्स में भी सी सी किसको किया गया है, उससे बहुत सारी <laughs> राजनीति तय होती है।
और मैं
नहीं, लेकिन सर अब अब एक भी होने वाला है। अब एक डेप्यूटी मुख्यमंत्री रह गए अभी जिनकी बैठक नहीं हुई है, अब वो भी कहेंगे कि भाई मेरी भी एक बैठक प्रशांत जी के साथ करवाई जाए, अधिकारी के साथ।
हम्म
मैं भी उप मुख्यमंत्री हूँ, केशव प्रसाद भी उप मुख्यमंत्री है, केशव के पास भी गृह मंत्रालय नहीं है, मेरे पास भी गृह मंत्रालय नहीं है। जब वो अधिकारी को लेके कानून व्यवस्था की बातचीत कर सकते हैं, लॉ एंड ऑर्डर की बात कर सकते हैं, भ्रष्टाचार पे बात कर सकते हैं, तो मैं भी उप मुख्यमंत्री हूँ, मेरा भी हक बनता है एक बैठक करने का।
शुक्र कीजिए, शुक्र कीजिए अभी यू पी के हालात दिल्ली जैसे नहीं हुए हैं
तो वो भी
हाँ,
कि मंत्री बुलाता रहे और अफसर आए ना।
बिल्कुल अफसर आ नहीं रहे।
आए नहीं
नहीं
ये तो कम से कम बुलाया
अभी ये
देखिए, वहां
तो आ गए।
स्थिति
उत्तर प्रदेश में भाजपा के एम एल ए, यहां तक कि सांसद, एम एल सी और बड़े कार्यकर्ताओं की भी शिकायत थी कि थानेदार हमारी किसी तरह नहीं सुनता है, अगर किसी कार्यकर्ता का एक मोटरसाइकिल पकड़ गया, मैं फोन करूं तो नहीं उठाते हैं। और ये वहां आम शिकायत थी कि पुलिस के साथ सरकार का क्या व्यवहार है, क्योंकि वो कहते हैं कि हम डायरेक्ट सी एम ओ से हमारा कंटैक्ट है। केशव प्रसाद मौर्य के पास या दूसरे नेता के पास कोई पुलिस की समस्या लेके जाता था तो ये लोग बोलते थे ये महाराज जी का विभाग है, इसमें मैं हस्तक्षेप करूंगा तो समस्या बढ़ेगी, आप लोगों को वहीं लेके जाना चाहिए। तो चुनाव परिणाम के बाद से एक बड़ा इशू ये रहा है, बहुत बड़ा इशू रहा है। तो केशव जी का बैठक लेना ये बताता है कि अगर जो समस्या है तो उसमें आप लोग भी भूमिका निभा सकते हैं। अगर बिना कहे हुए और अगर वहां बैठे हुए अगर वो बुला रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि थोड़ा सा विकेंद्रीकरण हुआ है कि भाई उप मुख्यमंत्री
हम्म
नहीं नहीं इसका भी तथ्य बताता हूँ।
है या कोई नेता, उसकी भी कोई जिम्मेवारी और दायित्व है। अगर ये स्थिति है, मैंने आप ही के शो में बताया था कि अयोध्या के एक कार्यकर्ता ने सुसाइड कर लिया था क्योंकि उसका उसका खेत दबंगों ने दखल कर लिया और वो बूथ का मैनेजर था और वो थाने में गया, थानेदार ने उसको धक्का दे दिया, वहां के नेताओं ने कोशिश की, उसका समाधान नहीं हुआ, वो सुसाइड कर गया।
हम्म
तो ऐसी घटनाएं जब हो रही हैं तो ये कोई मतलब इसको मैं उस रूप में नहीं देखता हूं कि एक पैरेलल शासन है, लेकिन अगर ये शिकायत है तो उसके समाधान की कोशिश ये हो रही है और ये होनी चाहिए।
नहीं, अच्छी बात है, डिप्टी सी एम है, अगर वो अगर वो बुला करके कुछ
हाँ, बा,
नहीं नहीं,
निर्देश
बात कर सकते हैं।
डिप्टी सी एम नहीं है, इसको जरा समझिए, तथ्य थोड़ा सा दर्शकों के ध्यान में रहना चाहिए।
देना चाहते हैं डी जी पी को।
डिप्टी सी एम ब्रजेश भी हैं, डिप्टी सी एम केशव भी हैं, लेकिन केशव ब्रजेश में बड़ा अंतर है।
हाँ, वो तो है।
वो अंतर ये नहीं है कि वो संगठन के हैं, वो बाहर से आए, बसपा से आए, आगरा की रैली हो रही थी वहाँ वो चल रहा था, दिल्ली आए थे, जाके शामिल हो गए, मतलब वो अलग है, खैर वो लोगों के याद में रहे। केशव प्रसाद मौर्य उत्तर प्रदेश विधान परिषद में नेता सदन है, इस हैसियत से उन्होंने बुलाया था।
हम्म
ये डिप्टी सी एम की आ, मीटिंग नहीं थी। जैसे विधान परिषद में नेता सदन है, इसकी वजह से उन्होंने बुलाया, और नेता सदन विधान परिषद के पास वो पूरे अधिकार होते हैं।
विधान परिषद में सही कह लिखा भी उन्होंने, मतलब आप क्या कहना चाहते हैं कि ब्रिज नहीं
ये
जल्दी अधिकार का ध्यान आ गया उनको, अधिकार
नहीं ये आप क्या कहना आप
नहीं तो वो भी तो
जल्दी ध्यान आ गया सदन
ये
कैबिनेट मिनिस्टर
के
नहीं, मैं
कहना चाह रहे हैं, ये
विधान परिषद के
सिर्फ तथ्य
कहना ये कहना चाह रहे हैं
हाँ
देखिए देखिए
ब्रजेश जी डी जी पी को बुलाएंगे तो नहीं आएंगे, नहीं जाएंगे डी जी पी।
नहीं आएंगे ये कह रहे हैं।
Kahani Kursi Ki इसलिए है कि आपको कुर्सी के सारे जो रीति नीति तंत्र मंत्र हैं वो सब पता हो, तो हम
देखिए उसमें
अच्छा देखिए, इस वक्त अच्छी खबर, अच्छी खबर, ओलंपिक में भारत को दूसरा मेडल मिल गया है।
लोग कोशिश करते हैं बता दें। क्या बात है, अरे वाह,
दस मीटर पिस्टल मिक्स्ड में ब्रॉन्ज मेडल मनु भाकर
मनु भाकर
ये
को और
सरबजोत,
आज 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 इसकी संभावना थी, हालांकि वो सिल्वर मेडल तक पहुंचने की संभावना लग रही थी मनु भाकर और
सरबजोत सिंह की टीम ने जीता है।
पिछला वाला भी सिल्वर से थोड़े से रह गया।
सरबजोत को। नहीं, ये दोनों का जो मिक्स मेडल था उस पर भी ये चांस था कि
हाँ,
या तो चलिए दूसरा मेडल आया है भारत के खाते में।
सिल्वर मेडल मिले।
पेरिस ओलंपिक में भारत को एक और मेडल मिल गया है, दूसरा मेडल है, दोनों शूटिंग में मिले, दोनों दस मीटर पिस्टल इवेंट में ही मिले।
दोनों ही मनु भाकर है उसमें, दोनों शूटिंग में मिले।
पहले मनु भाकर ने जीता था इंडिविजुअल इवेंट में और अब ये टीम इवेंट में मनु भाकर और सरबजोत सिंह, इन दोनों ने मिलकर जीता है भारत के लिए। तो चलिए, अच्छा अच्छी शुरुआत चल रही है।
मतलब ओलंपिक में निशाना ठीक बैठ रहा, लखनऊ में नहीं बैठ रहा।
आप लखनऊ से तो मत जोड़िए ओलंपिक को, ओलंपिक बहुत बड़ी चीज है।
नहीं नहीं, लखनऊ में भी निशानेबाजी तो चल रही है ना। कल आपने जब जिक्र किया था कि युद्ध विराम हो गया और रात को जो है शांति रहती है, महाभारत का आपने जिक्र करते हुए, युद्ध का जिक्र करते हुए कहा था कि सुबह होगा, तब भी मैंने कहा था कि रात होती है तो उस समय अगले दिन की सुबह की रणनीति तय होती है, युद्ध विराम नहीं होता।
या तो वही हुआ है। लेकिन मनु भाकर, सरबजोत सिंह, सरबजोत जी तो चले उन, उनका योगदान बराबर का है, एक मेडल उन, उनको भी टीम इवेंट में मिला। मनु भाकर दो मेडल जीतने वाली ओलंपिक में पहली खिलाड़ी बन गई भी हमारी।
पहले बिल्कुल पहले खिलाड़ी बन गए और एक महिला खिलाड़ी।
हाँ,
बिल्कुल।
और सबसे जो अच्छी बात है कि मनु मनु भाकर लगातार एक प्रॉमिसिंग कैंडिडेट के तौर पर तो दिख ही रही थी, उनके जो जिसको हम कई बार चर्चा करते हैं ना, तो सोशल मीडिया पर वो एकदम से सनसनी बन गई।
शूटिंग का फर्स्ट मेडल भी हमारा इंडिया का महिला को।
वैसे तो कोई भी भारत के लिए जीतता है तो वो बन जाता है, लेकिन कमाल की बात यह है कि आज के संदर्भ में थोड़ी सी राजनीतिक चर्चा भी कर दें तो बुराई नहीं है, आज के संदर्भ में वो हिंदू तरह से दिखती है। ये बड़ा चला इधर पी वी सिंधु को लोगों ने देखा कि सर पे वो लेके और मंदिर जा रही थी, उनको हवन करते हुए यज्ञ करते हुए लोगों ने देखा। वो कह रहे हैं कि हमको जो ऊर्जा मिलती है वो गीता से मिलती है। तो ये भी एक पक्ष है उसका। हालांकि इस सब से इतर भारत की बेटी है, भारत की बेटे हैं, वो अगर जीत कर कहीं आ रहे हैं तो ये गर्व की बात है, सम्मान की बात है। और पिछले कुछ समय में जो भारत सरकार ने जो पोडियम स्कीम है, जो टॉप्स स्कीम है, उसके जरिए जो खिलाड़ियों को बढ़ावा दिया है, उसका भी एक प्रभाव, एक असर दिखता है।
नहीं, लेकिन मनु भाकर को असली आपको खिलाड़ी मानना चाहिए कि जिस दौर से वो गुजरी है और वहां से निकल कर आई है, मेडल जीत।
हाँ बिल्कुल
टोक्यो में तो पिस्तौल खराब हो गई थी उसकी, टोक्यो ओलंपिक में पिछली इसमें तो पिस्तौल खराब हो गई थी उसकी।
जी, तो टोक्यो ओलंपिक में भी हुआ, जिसका प्रधानमंत्री ने भी जिक्र किया बातचीत में। लेकिन मनु भाकर एक बड़े सदमे और एक बड़े झटके के साथ से निकलकर मेडल जीती है, इसलिए उनको असली खिलाड़ी मानना चाहिए कि उस तरह से मेडल तो जीतते हैं हम लोग, जीतते भी रहे हैं।
बिल्कुल, ये एक उदाहरण है।
लेकिन मुझे लगता है सर अभी खेल में भी चार सौ करोड़ रुपए का बजट था, जबकि बी सी सी आई ने इससे दस गुना ज्यादा टैक्स भरा है। चार सौ करोड़ का बजट रहा था ओलंपिक का, तो खेल में भी, भी मुझे लगता है कि ये बड़ा पैसा डालने की जरूरत है बहुत अभी खेलों के लिए, और कोशिश करना पड़ेगी केंद्र सरकार को। और खासतौर से ये भी कोशिश करे कि जो खेल संघ में जो नेता लोग बैठे हैं, जो खेल से भी बे, बेखबर है और जो खेल के प्रति बहुत बेरुखी रखते हैं, उनसे थोड़ा मुक्ति दिलाए, अच्छे प्रशिक्षक आए। और खिलाड़ियों को जो बार बार विदेशी प्रशिक्षक की तरफ दौड़ना पड़ता है, आप देखिए पहले अभिनव बिंद्रा थे तो विदेशी प्रशिक्षक के पास गए, अब हमारे पास जो पहले पिछली बार गोल्ड मेडल लेकर आए थे हरियाणा के भाला फेंक के अंदर, उनके भी नीरज चोपड़ा
नीरज,
नीरज चोपड़ा।
विदेशी प्रशिक्षक थे। तो मुझे लग रहा है कि ऐसे व्यवस्था सुनिश्चित करना चाहिए कि भारत के अंदर एक अंदर ऐसी व्यवस्था हो कि बहुत अच्छी फैसिलिटी उपलब्ध हो। सिर्फ क्रिकेट के बड़े बड़े स्टेडियम बनाने से बेहतर है कि खेल को लेकर बाकी दिशा। आज भी हम ऐसे है कि चालीस परसेंट
बहुत कुछ बदला भी है पिछले
लेकिन समीर
बदला है,
वर्षों में, बहुत कुछ
जी,
बहुत कुछ बदला
बदला है इसमें
बहुत कुछ बदला है।
इसमें एक
है, लेकिन
सर एक ब्रेक ले लेते हैं, इसके
बहुत कुछ
ये मानकर नहीं कह सकते
बाद आगे बात कर लेंगे।
बदला है और इसका।
कि बदला है तो हम बहुत आराम से रहेंगे।
दूसरा मेडल भारत को मिला है पेरिस ओलंपिक में। मनु भाकर दो मेडल जीतने वाली एक ओलंपिक इवेंट में आ, पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई, तो उनकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। सरबजोत जो उनके साथ थी इस टीम इवेंट में, उनको भी एक कांस्य पदक मिला है। तो बहुत बहुत बधाई उन सभी खिलाड़ियों को, दोनों खिलाड़ियों को और देश को भी कि आ, आ, दूसरा मेडल भी आया और ये कीर्तिमान मनु भाकर के नाम बना।
सबको मुबारकबाद।
छोड़।